Hello and welcome to my channel WeAreCars. तो गाइस ये है आज आपके सामने सुजुकी की नई baleno और ये इसका Alpha वेरिएंट है ऑटोमेटिक। ये इस गाड़ी का नया फेसलिफ्ट 2022 वेरिएंट है और ये आप देख सकते हैं इस गाड़ी का फ्रंट लुक। पर्सनली मुझे इस गाड़ी का ये सेकंड फेसलिफ्ट वेरिएंट बड़ा ही अच्छा लगा फर्स्ट वेरिएंट से। टोयोटा भी सेम ऐसी गाड़ी बेचता है ग्लेंजा के नाम से और इस गाड़ी में आपको सिर्फ पेट्रोल इंजन मिलता है। इस गाड़ी की प्राइस 6.35 लाख से स्टार्ट होती है और ये इस गाड़ी का टॉप वेरिएंट, इसकी प्राइस 9.50 लाख है। और ये आप देख सकते हैं इस गाड़ी का फ्रंट लुक और यह है इस गाड़ी की LED fog lamps और ये एयर इनटेक और यह है इसकी नेक्सा वेव ग्रिल, ये इसकी नई ग्रिल मिलती है और ये सेंटर में सुजुकी का लोगो और फ्रंट पार्किंग कैमरा और ये इसकी LED fog lamps with chrome garnish मिलती है और यह है इसकी auto LED projector headlamps, इनके अंदर आपको ये 3 DRLs मिलते हैं और इसका हुड और ये 2 वाइपर्स मिलते हैं और इसकी रूफ आप देख सकते हैं। इसके ऊपर आपको शार्क फिन एंटीना नहीं मिलता है, तो आपको सिंपल एंटीना मिलता है। और ये साइड ORVMs, इनके ऊपर आपको ये LED indicators मिलते हैं और ये एक कैमरा मिलता है नीचे से 360 डिग्री कैमरा के लिए। और ये आप देख सकते हैं इस गाड़ी का साइड व्यू। गाड़ी की लेंथ है 4 मीटर और इस गाड़ी की हाइट है 1.5 मीटर और साइड व्यू आप देख सकते हैं। और यह है इस गाड़ी की अलॉय व्हील्स, इसके अंदर आपको ये dual tone alloy wheels मिलते हैं। ये आपको 16 इंच के अलॉय व्हील्स मिलते हैं और ये सेंटर में आपको सुजुकी का लोगो मिलता है। और ये रेयर व्हील, इसमें भी आपको सेम फिनिशिंग मिलती है। फ्रंट में आपको डिस्क ब्रेक्स मिलते हैं और रेयर में ड्रम ब्रेक्स। और ये आप देख सकते हैं इस गाड़ी का रेयर लुक और ये इसके नए LED tail lamps, ये L shape tail lamps मिलते हैं इसमें। और ये इसका रेयर बम्पर और ये नीचे से टोइंग हुक और एग्जॉस्ट पाइप। और ये आप इस गाड़ी की ग्राउंड क्लियरेंस देख सकते हैं। इस गाड़ी में आपको 170 mm की ग्राउंड क्लियरेंस मिलती है। और ये इसकी LED tail lamps, इन पे आपको ये बड़ा ही नया डिज़ाइन मिलता है। और ये baleno की बैजिंग, सुजुकी का लोगो और ये रेयर पार्किंग कैमरा और ये क्रोम फिनिशिंग आप देख सकते हैं। और ये नेक्सा की बैजिंग और ये हाई माउंट टेल लैंप या ब्रेक लैंप और ये रेयर वाइपर। तो ये था इस गाड़ी का रेयर। और ये आप देख सकते हैं इस गाड़ी का बूट। इस गाड़ी के बूट में आपको 318 लीटर्स की बूट कैपेसिटी मिलती है और इसके अंदर आपको इंसुलेशन भी मिलती है। और ये आप देख सकते हैं साइड से इंसुलेशन नहीं मिलती है। और ये साइड लैंप मिलता है और ये हुक।
और ये नीचे से स्पेयर व्हील मिलता है, ये अलॉय नहीं मिलता है। और ये पार्सल ट्रे। तो चलिए हम इसका बूट क्लोज करते हैं। तो चलिए अब हम इस गाड़ी का इंटीरियर चेक करते हैं। तो यह है इस गाड़ी का फ्रंट इंटीरियर, बड़ा ही मॉडर्न और स्लीक लुकिंग इंटीरियर है। और ये इस गाड़ी का स्टीयरिंग व्हील, इसके ऊपर आपको ये लेदर फिनिशिंग मिलती है। ये 3 स्पोक स्टीयरिंग व्हील मिलता है, इसको आपको राइट और लेफ्ट साइड से कंट्रोल्स मिलते हैं और नीचे से कॉल रिसीव और एंड और वॉइस असिस्ट के बटन्स मिलते हैं। और ये आप टिल्ट कर सकते हैं, एडजस्ट कर सकते हैं स्टीयरिंग व्हील को। तो चलिए अब हम इसका गाड़ी का डोर क्लोज करते हैं। बड़ा ही सॉलिड बिल्ड क्वालिटी मिलती है इस गाड़ी में। और ये इसका फ्रंट इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर, ये बहुत मैनुअल और डिजिटल मिलता है। इसके ऊपर आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाती है। और ये साइड से आपको हेड्स अप डिस्प्ले का बटन मिल जाता है। और ये आप देख सकते हैं इस गाड़ी का हेड्स अप डिस्प्ले, इस पर आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाती है, तो आपको नीचे नहीं देखना पड़ता है ड्राइविंग के वक्त, जो बड़ा ही डेंजरस हो जाता है। और ये आप पोजीशन कर सकते हैं इसको अपने व्यू के हिसाब से। तो इस पर आपको फ्यूल की इंफॉर्मेशन, रेंज की इंफॉर्मेशन और बाकी सारी इंफॉर्मेशन मिल जाती है। और इस गाड़ी का सेंटर कंसोल ये आप देख सकते हैं। और ये साइड आपको फ्यूल माइलेज मिलती है इसके सेंटर इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर पे, और क्लॉक भी मिलती है। और इसके ऊपर आपको ये फिनिशिंग मिलती है हार्ड प्लास्टिक में। और सेंटर में आपको ये शाइनी सिल्वर फिनिशिंग मिलती है। और ये इसका ग्लो बॉक्स और ये इसका इंफोटेनमेंट स्क्रीन, ये बड़ा ही रेस्पॉन्सिव और अच्छा इंफोटेनमेंट स्क्रीन मिलता है। इसके ऊपर आपको बहुत से फीचर्स मिलते हैं, जैसे आप सेटिंग्स देख सकते हैं। ये बहुत एंड्रॉयड ऑटो और एप्पल कारप्ले सपोर्ट करता है। और ये नीचे एसी वेंट्स मिलते हैं क्रोम सराउंडिंग्स के साथ, और हैजर्ड लाइट का बटन, और ये नीचे एसी वेंट्स और एसी के कंट्रोल्स, और ये यूएसबी पोर्ट और चार्जिंग पोर्ट मिलता है, पावर आउटलेट मिलता है। और ये नीचे 2 कप होल्डर्स मिलते हैं और वायरलेस चार्जिंग के लिए स्पेस, और ये 5 स्पीड गियर बॉक्स, और ये स्लाइडिंग आर्म रेस्ट, और ये आप देख सकते हैं स्पेस मिलती है इसमें। और इसका ग्लो बॉक्स, इसमें भी आपको डिसेंट स्पेस मिलती है। और इसके अंदर आपको ये फर्स्ट एड किट मिलता है। और ये रियर व्यू मिरर ऑटो डिमिंग के साथ मिलता है, और सनवाइजर्स, और ये वैनिटी मिरर मिलता है। और ये लाइट्स आप देख सकते हैं, और ये पैसेंजर साइड वैनिटी मिरर, और ये रूफ आप देख सकते हैं। तो ये आप देख सकते हैं इस गाड़ी का कैमरा, फ्रंट और रियर पार्किंग कैमरास। इस गाड़ी में आपको बहुत फ्रंट और रियर पार्किंग कैमरास मिलते हैं। और इस गाड़ी के अंदर आपको 6 एयर बैग्स मिलते हैं। और ये आप देख सकते हैं रियर कैमरा और फ्रंट कैमरा।
इससे आप 360 डिग्री कैमरा आप देख सकते हैं। इस गाड़ी में आपको 360 डिग्री का कैमरा मिलता है जिससे आप पूरे साइड से देख सकते हैं गाड़ी के। तो चलिए अब हम इस गाड़ी के रेयर सीट्स देखते हैं। तो ये इस गाड़ी का रेयर डोर, इस पर भी आपको फुल ब्लैक फिनिशिंग मिलती है और ये सेंटर में थोड़ा ब्लूइश टोन में लेदर फिनिशिंग मिलती है। और ये इसका विंडो अप डाउन का बटन और ये स्पीकर। इस गाड़ी में आपको 6 स्पीकर ऑडियो सराउंड सिस्टम मिलता है और ये क्रोम डोर हैंडल और नीचे कोई स्कफ प्लेट नहीं मिलती है। और ये इस गाड़ी की रेयर सीट्स आप देख सकते हैं, इनके ऊपर आपको फैब्रिक अपहोल्स्ट्री मिलती है ब्लैक कलर में। और ये आप देख सकते हैं इसके ऊपर कैसा पैटर्न मिलता है। दो हेडरेस्ट मिलते हैं और ये आप फोल्ड कर सकते हैं रियर सीट्स को बूट स्पेस इंक्रीज करने के लिए। और ये रेयर में आपको USB port मिलता है और ये टाइप C charging port मिलता है फास्ट चार्जिंग के लिए। और ये रेयर AC vents और ये ऊपर से लाइट मिलती है और ये रेयर हैंडल और ये बैक में मिरर। तो ये थी इस गाड़ी की रेयर सीट्स। तो ये था इस गाड़ी का रिव्यू। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए और अगर आप फ्यूचर में ऐसे वीडियो देखना चाहते हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।